उपराष्ट्रपती पत के लिए भारतिय जंता पार्टी और NDA के प्रत्याशी के रूप में विखत करते हैं हम सब लोग जानते हैं कि जगदीप धनकरजी श्री जगदीप धनकरजी ये वेस्ट पेंगौल के अभी गवर्णर हैं और लगबग तीन साल तीन दशक तक साजनिक जीवन में इन्होंने काम किया है दनकरजी एक साधारन परिवार से किसानपुत्र एग्रेजेंट परिवार से किसान की भूमी से आते हुए अपने जीवन में सामाजिक और अर्थिक बाधाओं को पार करते हुए उन्होंने अपने जीवन में उच लक्ष को प्राप्त करने में और सामाजिक जीवन के रूप में देश की सेवा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है जैसा मैंने बताया कि वो एक किसान परिवार को बिलॉंग करते हैं और उनका लालन पालन जुन जुनु के एक डिस्ट्रिक्ट के गाओं में वहां हुआ और गाओं के स्कूल से पढ़ाई करते हुए उन्होंने सैनिक स्कूल चितार गड़ से अपनी शिक्षा ली बाद में व फिर्स्ट जेनरेशन के प्रोफेशनल हैं यानि वकालत के रूप में वो फिर्स्ट जेनरेशन में वकील बने और बहुत ही कम समय में उन्होंने अपने आपको राजस्थान हाई कोर्ट में एक सक्षम वकील एक प्रसिद वकील के रूप में स्थापित किया और साथी साथ स एक वकील के रूप में स्थापित किया. So he's a first generation lawyer, a first generation professional. और सारजनिक जीवन में आने से पहले वो एक प्रतिष्चित वकील के रूप में उन्हें अपने आपको स्थापित किया. वो सुप्रीम कोर्ट में वकील थे जब उन्होंने पहली बार लोकसभा 1989 में जुनजुनु से चुनाव लड़ा और वहां से वो विजय हासिल की और बाद में वो 1990 से लेकर के 1993 तक वो पार्लिमेंटरी अफेर्स Minister of State for Parliamentary Affairs के मंत्री रहे और बाद में वो राजिस्थान के किशनगर Constituency अजमे डिस्टिक्ट से विधान सभा के भी सदसे रहे और उनका एक लंबा administrative experience रहा है हम सब जानते हैं कि वो जुलाई महिने 2019 में उन्होंने राज्यपाल का पद वेस्ट बेंगॉल में परश्चिम बंगाल के राज्यपाल के पद को संभाला as governor of West Bengal और हम जानते हैं कि उनकी छवी पीपल्स गवर्नर लोगों के गवर्नर लोगों के दिल पर राज करने वाले ऐसे सक्षियत के रूप में राज्यपाल के रूप में स्थापित हुए हैं और उन्होंने जिस तरीके से सार्जनिक जीवन में सेवा की है और लंबे समय तक सेवा की है इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए भारतिय जनता पार्टी और NDA ने ये तैय किया कि किसान पुत्र साधारन परिवार से बढ़ते हुए फर्स जेनरेशन के प्रोफेशनल फुली एक्विप्ट एजन एड्मिनिस्ट्रेटिव केपसिटी और जिनका सार्जनिक जीवन में एक बहुत ही अच्छा योगदान रहा है ऐसे प्रत्याशी को भारतिय जनता पार्टी और NDA अपना उपराश्ट्रपती वाइस प्रेजिडेंट का प्रत्याशी घोशित करती है और आगे चल करके उनके नॉमिनेशन की तारीख भी तैह होगी और फिर चुनाओ के दृष्टी से त्यारी होगी मुझे यही आप सब को बताना था श्री जदीब धनकड हमारे NDA के प्रत्याशी है